नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास बुलेटिन। अभी अभी खबरों का रुख कर लेते हैं। संसद का मानसून सत्र 19 जुलाई से शुरू हो गया है और आज मानसून सत्र का दूसरा दिन है। कल सदन में विपक्ष ने हंगामा किया, जिसकी वजह से कार्रवाई को स्थगित कर दिया गया था। वहीं सरकार मानसून सत्र के दौरान कई विधेयकों को पारित करना चाहती है, जबकि विपक्ष भी कोरोना की दूसरी लहर से निपटने के तरीके, पेट्रोल डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी और किसान आंदोलन के मुद्दों पर सरकार को घेरने की पूरी तैयारी में है। पेगासस प्रोजेक्ट मीडिया रिपोर्ट पर आपके राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने राज्यसभा में शून्यकाल नोटिस भी दिया है। वहीं आज फोन हैकिंग को लेकर पेगासस प्रोजेक्ट पर मीडिया रिपोर्ट दोनों सदनों में हंगामे की वजह बन सकती है। इसको लेकर कांग्रेस सांसद मणिकम टैगोर ने भी लोकसभा में स्थगन प्रस्ताव के लिए तो आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह ने भी राज्यसभा में जीरो ओवर में चर्चा के लिए नोटिस दिया है। आज शाम को 6 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सर्वदलीय बैठक भी करने वाले हैं। इसी बैठक में कोरोना की तैयारियों को लेकर सरकार विपक्ष के सामने प्रेजेंटेशन भी दे सकती है। सरकार वैक्सीनेशन को लेकर आगे की तैयारियों के बारे में भी रोडमैप साझा कर सकती है। इसके साथ ही कोरोना की तीसरी लहर की तैयारियों को लेकर भी मीटिंग में चर्चा हो सकती है। तो बता दें, मानसून सत्र का आज दूसरा दिन है। दूसरे दिन भी विपक्ष की तरफ से हंगामे के पूरे आसार हैं। बढ़ती हुई महंगाई, पेगासस वायरस और तमाम मुद्दों पर विपक्ष जो है सरकार को घेरने की लगातार रणनीति बना रही है। हालांकि आज शाम को 6 बजे भी प्रधानमंत्री की तरफ से एक बैठक है, जिसमें कोरोना की दूसरी और तीसरी लहर को लेकर प्रेजेंटेशन के जरिए बातचीत की जाएगी, उस पर चर्चा की जाएगी। लेकिन उसके बावजूद भी आज दूसरे दिन की कार्यवाही में क्या होगा ये देखने वाली बात है। वहीं विपक्ष भी लगातार सरकार को घेरने की लगातार रणनीति बना रहा है। कल भी विपक्ष ने सरकार को घेरा, काफी हंगामेदार पहला दिन रहा सत्र का। और आज ऐसे में दूसरे दिन में क्या-क्या मुद्दे उठने वाले हैं, किन-किन चीजों पर बात होगी, ये देखने वाली बात है। तो बता दें, मानसून सत्र का आज दूसरा दिन है, दूसरे दिन की कार्रवाई भी शुरू हो जाएगी। मोदी मंत्रिमंडल से बाहर किए गए रविशंकर प्रसाद और प्रकाश जावड़ेकर जैसे भारी भरकम नेताओं को पार्टी ने संगठन में जगह दी जाएगी। फिलहाल भूपेंद्र यादव के मंत्रिमंडल में शामिल होने से एक महासचिव का पद खाली हुआ हुआ है। वहीं पार्टी की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष अन्नपूर्णा देवी को और राष्ट्रीय सचिव विश्वेश्वर टुडू को भी मंत्री बनाया जाएगा। पार्टी सूत्रों के मुताबिक बीजेपी अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा जल्द ही इन रिक्त स्थानों पर नई नियुक्तियां भी करने जा रहे हैं। इनमें जावड़ेकर और प्रसाद को भी समायोजित किए जाने की पूरी संभावना है। उन्हें पार्टी संगठन में काम करने का लंबा अनुभव भी है। साथ ही जावड़ेकर मंत्री रहते हुए भी कई राज्यों के चुनाव प्रभारी भी रह चुके हैं। उन्होंने तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और राजस्थान में विधानसभा चुनाव में पार्टी की ओर से चुनाव प्रभारी का दायित्व भी निभाया था। वहीं महाराष्ट्र में पिछले विधानसभा चुनाव के दौरान शिवसेना से सीटों के तालमेल का सारा जिम्मा भी प्रधानमंत्री की ओर से जावड़ेकर के पास ही था। साथ ही जावड़ेकर और रविशंकर दोनों ही सरकार के प्रवक्ता रहे हैं। अगले साल होने वाले आठ राज्यों के विधानसभा चुनावों को लोकसभा चुनाव से पहले सेमीफाइनल माना जा रहा है। ऐसे में ये दोनों बीजेपी प्रवक्ता की जरूरत भी पूरी करेंगे। वहीं मंत्रिमंडल से बाहर हो चुके डॉक्टर हर्षवर्धन और रमेश पोखरियाल निशंक को उनके गृह राज्य दिल्ली और Uttarakhand के पार्टी संगठन में कोई बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। वहीं Uttarakhand में अगले साल फरवरी मार्च में विधानसभा चुनाव भी होने वाले हैं। तो बता दें, जो रिक्त पद अब बचे हुए हैं उन पर जल्द ही नियुक्तियां की जा सकती हैं। बीजेपी में समन्वय की रणनीति बनाई जा रही है और ऐसे में बीजेपी अब जो रिक्त पद हैं, जो मंत्रिमंडल विस्तार से जिन नेताओं, जिन मंत्रियों को बाहर किया गया था, उन्हें अब कोई और जिम्मेदारी दी जाएगी और हो सकता है जल्द ही सभी चीजों पर फैसला भी ले लिया जाए। वहीं यूपी में भी मंत्रिमंडल का विस्तार होना लगभग तय हो गया है। रविवार को बीजेपी और संघ के साथ हुई बैठक में मंत्रिमंडल विस्तार को हरी झंडी मिल चुकी है। मंत्रिमंडल में किन किन नए चेहरों को जगह दी जाएगी उस पर भी सहमति बन गई है। इसके बाद सोमवार को बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह और संगठन महामंत्री सुनील बंसल दिल्ली पहुंच चुके हैं। ऐसे में दिल्ली में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, राष्ट्रीय संगठन महामंत्री बीएल संतोष और गृह मंत्री अमित शाह के साथ चर्चा के बाद जल्द ही सब तय कर लिया जाएगा। सूत्रों का कहना है कि विस्तार में पांच से सात नए नाम शामिल किए जा सकते हैं और इसी महीने होने वाले विस्तार की तारीख की भी घोषणा सीएम योगी आदित्यनाथ से चर्चा के बाद कर दी जाएगी। तो बता दें, अब केंद्रीय मंत्रिमंडल विस्तार के बाद अब यूपी में भी मंत्रिमंडल का विस्तार होना तय हो गया है लगभग, और ऐसे में तारीख और नए नामों का ऐलान जल्द ही किया जा सकता है। योगी आदित्यनाथ जल्द ही मंत्रिमंडल विस्तार की तारीख का ऐलान कर सकते हैं और ऐसे में माना जा रहा है कि पांच से सात नए चेहरों को मंत्रिमंडल विस्तार में शामिल किया जा सकता है। तो बता दें, हालांकि इससे पहले भी कई समय पहले से ही लगातार खबरें आ रही थी कि यूपी में होने वाले सरकार में मंत्रिमंडल में काफी फेरबदल हो सकता है, विस्तार हो सकता है। ऐसे में अब ये लगभग तय माना जा रहा है कि अगले आने वाले कुछ दिनों में मंत्रिमंडल में विस्तार हो सकता है और पांच से सात नए नाम जो है मंत्रिमंडल विस्तार में शामिल होने की पूरी उम्मीद जताई जा रही है।
किसान आंदोलन और आतंकी हमले की आशंका को देखते हुए संसद भवन की सड़कों से लेकर आसमान तक सुरक्षा व्यवस्था पूरी कर दी गई है। मानसून सत्र के दौरान संसद की 24 घंटे सुरक्षा व्यवस्था रहेगी। संसद की कई स्तरों में सुरक्षा की गई है। वहीं दूसरी तरफ नई दिल्ली जिला पुलिस को भी सख्त आदेश दे दिए गए हैं कि नई दिल्ली इलाके में कोई भी ट्रैक्टर किसी भी सूरत में प्रवेश ना कर पाए। साथ ही संसद के मानसून सत्र के पहले दिल्ली और दिल्ली पुलिस के सीनियर पुलिस अधिकारी दिन भर संसद के आसपास गश्त करते हुए भी नजर आए। किसानों ने मंगलवार को संसद की ओर मार्च करने का ऐलान किया है। वहीं दिल्ली पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि मानसून सत्र के दौरान संसद के बाहर किसानों द्वारा प्रस्तावित विरोध प्रदर्शन से निपटने के लिए दिल्ली पुलिस ने पूरी तैयारी कर ली है। वहीं प्रस्तावित प्रदर्शन को टालने के लिए रविवार को किसान संगठनों को मनाने की दिल्ली पुलिस की तरफ से कोशिश भी नाकाम रही थी। किसानों को प्रदर्शन के लिए वैकल्पिक स्थान देने की कोशिश भी की गई थी, लेकिन किसान नहीं माने। ऐसे में किसानों की 26 जनवरी को की गई हिंसा को भी देखते हुए दिल्ली पुलिस की चिंता और ज्यादा बढ़ गई है। तो बता दें, दिल्ली पुलिस लगातार कोशिश कर रही है, लेकिन किसान संगठन मानने के लिए तैयार नहीं है। दरअसल किसान संगठनों की तरफ से पहले ही ऐलान कर दिया गया था कि संसद के मानसून सत्र के दौरान 22 जुलाई को वो संसद का घेराव करेंगे और इसीलिए सुरक्षा दिल्ली में एक बार फिर से बढ़ा दी गई है। लगातार कई महीने से दिल्ली के अलग अलग बॉर्डर पर किसान प्रदर्शन कर रहे हैं तीनों कृषि कानूनों के खिलाफ। ऐसे में अब कल से जब संसद का मानसून सत्र शुरू हुआ है तो किसानों ने एक बार फिर से ऐलान कर दिया है कि वो बाईस जुलाई को संसद का घेराव करेंगे, जिसको लेकर पुलिस भी लगातार किसान संगठनों से बैठक कर रही है। हालाँकि बैठक रविवार को भी की गई, सोमवार को भी की गई, लेकिन लगातार ये बैठक बेनतीजा ही निकली है। किसान संगठन किसी भी तरह से मानने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में 26 जनवरी की घटना को देखते हुए दिल्ली पुलिस एक बार फिर से सतर्क हो गई है और सुरक्षा के दिल्ली में इंतजाम और ज्यादा पुख्ता कर दिए गए हैं। तमाम सुरक्षा एजेंसियों को अलर्ट कर दिया गया है। तो बता दें, लगातार किसानों की तरफ से कहा जा रहा है कि वो संसद का घेराव करेंगे, तीनों कृषि कानूनों के खिलाफ अपना विरोध दर्ज कराएँगे। बीते कई महीनों से किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं दिल्ली के अलग अलग बॉर्डर पर बैठकर, और ऐसे में संसद के मानसून सत्र का जब आगाज कल से हो गया है तो ऐसे में किसानों की तरफ से ऐलान किया गया था कि 22 जुलाई को वो संसद का घेराव करेंगे, लेकिन दिल्ली पुलिस की तरफ से लगातार सख्ती बरती जा रही है, सुरक्षा बढ़ा दी गई है। ऐसे में दिल्ली पुलिस ने इस चीज पर भी ध्यान दिया है कि दिल्ली में किसी भी ट्रैक्टर की एंट्री किसी भी कीमत पर नहीं होनी चाहिए, क्योंकि 26 जनवरी को जो घटना हुई थी वो देश ही नहीं दुनिया ने देखी थी कि 26 जनवरी को क्या हुआ था। इसके बाद उस घटना से सबक लेते हुए दिल्ली पुलिस अब पूरी तरह से अलर्ट मोड पर नजर आ रही है।
यूपी में विधानसभा चुनाव जैसे जैसे करीब आ रहे हैं, सियासी दल जातीय समीकरणों को साधने में पूरी तरह से जुट गई है। खास तौर से राजनीति में अच्छा खासा दबदबा रखने वाले ब्राह्मण समुदाय को अपने साथ लाने की कवायद भी सभी दलों ने शुरू कर दी है। बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने तो प्रदेश में एक बार फिर 2007 के फॉर्मूले को अपनाने की बात करते हुए जगह जगह ब्राह्मण जोड़ो अभियान की शुरुआत करने का भी ऐलान कर दिया है। जबकि समाजवादी पार्टी हो, बीजेपी हो या कांग्रेस हो, सभी बीएसपी पर निशाना साध रहे हैं और खुद को सबसे बड़ा ब्राह्मणों का हितैषी बताने में जुट गए हैं। फिलहाल विधानसभा चुनाव से पहले इस तरह जातियों की जोड़ तोड़ की कवायद यूपी में और बढ़ेगी। वहीं uttar pradesh में हमेशा से जातिगत सियासत देखने को मिलती रही है। दरअसल 2022 के विधानसभा चुनाव में एक बार फिर से सियासत जातिगत समीकरणों पर ही केंद्रित होती नजर आ रही है। दरअसल बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने जिस तरह से कल एक न्यूज एजेंसी से बातचीत के दौरान ब्राह्मणों को बीएसपी के साथ जोड़ने की बात कही थी, उससे इतना तो तय हो गया है कि इस बार के विधानसभा चुनाव में ब्राह्मणों की भूमिका सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होगी। शायद मायावती को भी इस बात का एहसास है कि 2007 में जब वो पूर्ण बहुमत से सत्ता में आई थी तो उसमें भी कहीं ना कहीं ब्राह्मणों का ही सबसे ज्यादा सहयोग रहा था। तो बता दें, जैसे जैसे विधानसभा चुनाव पास आते जा रहे हैं, वैसे वैसे सियासी जाति समीकरण भी बदला हुआ नजर आ रहा है और एक बार फिर से बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने ब्राह्मणों को साधने की कवायद शुरू कर दी है और तमाम पार्टियां बसपा सुप्रीमो पर निशाना साध रही हैं और अपने आप को ब्राह्मण हितैषी बता रही हैं। कोरोना की तीसरी लहर की आशंका लगातार जताई जा रही है। पीएम मोदी हो और गृह मंत्री पर्यटन स्थलों पर उमड़ रही भीड़ से खासे चिंतित भी नजर आ रहे हैं। उन्होंने कोरोना नियमों की धज्जियां उड़ाने पर नाराजगी भी जताई है। इस सब के बावजूद पहाड़ों की रानी शिमला में ना तो पर्यटकों और ना ही आम लोगों को इसकी परवाह है। दरअसल कोरोना प्रोटोकॉल्स का सरेआम उल्लंघन किया जा रहा है और मैदान और मॉल रोड समेत बाजारों में खासी भीड़ उमड़ रही है। लोग झुंड में नजर आ रहे हैं। लापरवाही साफ तौर पर देखी जा रही है। कोई गलत तरीके से मास्क पहन रहा है तो कोई बिना मास्क के ही बाहर निकलता हुआ नजर आ रहा है। हालाँकि पुलिस के जवान भी मौजूद रहते हैं। जैसे ही पुलिस इधर उधर होती है वैसे ही नियमों की धज्जियां उड़ाई जाती हैं। लोगों की इस हरकत पर अब शिमला पुलिस सख्त हो गई है। दरअसल शिमला के एसपी मोहित चावला ने साफ कर दिया है कि केवल दो बार समझाएंगे और उसके बाद भी अगर कोई नहीं समझता तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। साथ ही बाद में शिमला में मास्क न पहनने और कोरोना नियमों का उल्लंघन करने पर 500 से लेकर 5000 तक रुपए का जुर्माना भी लगाया जाएगा। साथ ही कई बार कोई बार बार उल्लंघन करता है तो उसे 8 दिनों तक जेल में डालने का भी प्रावधान है, लेकिन इस सब के बावजूद जनता मान नहीं रही है। तो बता दें, लगातार पहाड़ों पर भीड़ उमड़ रही है, ऐसे में प्रोटोकॉल्स का, कोरोना प्रोटोकॉल्स का पालन नहीं किया जा रहा है। लेकिन अब शिमला पुलिस सतर्क हो गई है और शिमला पुलिस की तरफ से ये कहा गया है कि अगर शिमला आने वाले पर्यटक या आम लोग नियमों को फॉलो नहीं करेंगे तो उन पर कार्रवाई होगी। पाँच सौ रुपये से पाँच हजार तक का चालान उन लोगों पर काटा जाएगा और आठ बार अगर कोई ज्यादा गलती करेगा तो उसे आठ दिनों तक की जेल में भी डाला जाएगा। इलाज कराने पहुंचे कोविड 19 के रोगियों को मोटा बिल थमा रहे हैं अस्पतालों को अब सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई है। दरअसल सोमवार को अदालत ने कहा है कि रोगियों को राहत देने के बजाय अस्पताल बड़े उद्योग बन चुके हैं। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और एम आर शाह की बेंच बीते साल दिसंबर में दिए गए अपने आदेश की मौजूदा स्थिति का जायजा ले रही थी। इस दौरान कोर्ट को अवगत कराया गया कि अस्पताल कोविड के मरीजों का काफी बड़ा बिल तैयार कर रहे हैं। कोर्ट में सीनियर एडवोकेट दुष्यंत दवे ने अपने परिवार और भाई के रिश्तेदारों से जुड़ा एक अनुभव भी साझा किया था। उन्होंने कहा कि उनका इलाज कराने वाले अस्पताल ने सत्रह लाख रुपए का बिल बना दिया था और फिर भी उन्हें बचाया नहीं जा सका। अस्पतालों की तरफ से वसूली जाने वाली फीस की कोई सीमा होनी ही नहीं चाहिए और मरीजों को ठगे जाने से बचाया जाना चाहिए। दरअसल कई लोगों ने अपनी रिश्तेदारों से इलाज के लिए पैसे उधार लिए हैं और वो लगभग दिवालिया भी हो चुके हैं। वहीं अस्पताल की फीस की कोई सीमा नहीं होनी चाहिए। बेंच ने कहा कि अस्पताल बड़ी इंडस्ट्री बन चुकी है, क्या हमें अस्पतालों को रियल एस्टेट इंडस्ट्री की तरह देखना होगा? ये एक ऐसा सेक्टर है जो परेशान मरीजों को राहत पहुंचाता है। बेंच ने बीते साल 18 दिसंबर को सभी कोविड अस्पतालों में नोडल अधिकारियों की सीधी नियुक्ति और जिला समितियों को सभी कोविड के अस्पतालों में फायर ऑडिट करने के निर्देश दिए थे। कोरोना वायरस जिस तरह से रूप बदल रहा है उससे टेंशन और ज्यादा बढ़ती जा रही है। अब गुवाहाटी से चिंता बढ़ाने वाली खबर सामने आई है। वहां एक महिला डॉक्टर कोरोना के डबल वेरिएंट से संक्रमित मिली है। दरअसल एक ही समय पर किसी का दो कोरोना वेरिएंट से संक्रमित होने का ये भारत का पहला मामला माना जा रहा है। चौंकाने वाली बात यह भी है कि महिला को कोरोना वैक्सीन की दोनों खुराक भी लग चुकी है। उनके सैंपल में अल्फा और डेल्टा दोनों वेरिएंट मिले हैं। दुनिया में सबसे पहला ऐसा मामला बेल्जियम से सामने आया था। वहां नब्बे साल की महिला को एक ही समय पर अल्फा और बीटा वेरिएंट से संक्रमित पाया गया था। उनकी बाद में मौत भी हो गई थी। वहीं महिला को कोरोना टीका नहीं लगा था। सूत्रों के मुताबिक असम के डिब्रूगढ़ जिले में आईसीएमआर आरएमआरसी के अधिकारी डॉक्टर विश्व ज्योति ने बताया कि एक महिला डॉक्टर के दो कोरोना वेरिएंट से संक्रमित होने की पुष्टि हुई है। वो इसे भारत का पहला ऐसा मामला मान रहे हैं। तो बता दें, कोरोना की तीसरी लहर की जब आशंका लगातार जताई जा रही है, गुवाहाटी से एक ऐसा मामला सामने आया है जहां एक महिला में कोरोना के दो वेरिएंट पाए गए हैं। हालांकि इसे भारत का पहला ऐसा मामला माना जा रहा है। दुनिया में सबसे पहला ऐसा मामला बेल्जियम में मिला था, जहां पर नब्बे साल की एक महिला में दो वेरिएंट पाए गए थे कोरोना की। हालांकि महिला की कुछ दिनों बाद ही जान भी चली गई थी, लेकिन गुवाहाटी में जिस महिला में कोरोना के दोनों वेरिएंट मिले हैं, उस महिला को कोविड वैक्सीन की दोनों डोज भी लग चुकी है, इसीलिए चिंता का विषय सबसे ज्यादा बन जाता है। दिल्ली में राशन वितरण योजना को लेकर केंद्र और दिल्ली सरकार के बीच गहमागहमी बनी हुई है। वहीं अब इस बीच दिल्ली सरकार ने केंद्र सरकार की one nation one ration card योजना को दिल्ली में लागू करने का फैसला कर लिया है। इस फैसले से उन प्रवासियों को भी फायदा मिलेगा जिनके पास दूसरे राज्य के राशन कार्ड हैं और जिनकी पहचान उनके मूल राज्य में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत की गई है। दिल्ली सरकार ने एनएफएसए दो हज़ार तेरह और पीएमजीकेवाई के तहत जुलाई दो हज़ार इक्कीस के लिए पीडीएस कार्ड धारकों को मुफ्त राशन वितरित करने के लिए वन नेशन वन कार्ड योजना लागू करने का निर्णय ले लिया है। दिल्ली सरकार की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक पूरी दिल्ली में सभी लाभार्थियों को राशन की दुकानों पर बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण पर ई-पीओएस मशीन के जरिए चरणबद्ध तरीके से मुफ्त में राशन दिया जाएगा। इसके लिए सभी राशन दुकानों को निर्देश भी दे दिए गए हैं कि वो अनिवार्य रूप से दुकान के बाहर एक बोर्ड लगाए जिसमें लाभार्थियों की पात्रता की विस्तृत जानकारी समेत सभी तरह की जरूरी सूचनाएं भी उसमें लिखी हो। तो चलिए आगे बढ़ते हुए रुक करेंगे अगली खबर का। देश का दक्षिण राज्य केरल इस वक्त कोरोना वायरस महामारी से सबसे ज्यादा जूझ रहा है। यहां अब हर दिन मामलों की संख्या दस हजार से ज्यादा दर्ज हो रही है। केरल में कोरोना की रफ्तार बढ़ रही है और इसका अंदाजा सिर्फ इस बात से लगाया जा सकता है कि राज्य में संक्रमण दर कई हफ्तों से दस फीसद से के पास ही थी, जो अब बढ़कर ग्यारह दशमलव शून्य आठ प्रतिशत हो गई है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक केरल में कोरोना के कुल मामलों की संख्या इकतीस लाख सत्तर हजार आठ सौ से ज्यादा है, जबकि पूरे देश में कोरोना के कुल मामलों की संख्या तीन करोड़ ग्यारह लाख चौवालीस हजार दो सौ उनतीस है, यानी करीब दस फीसदी संक्रमण के मामले अकेले केरल से सामने आ रहे हैं।
देश के बाकी राज्यों की तुलना में केरल में इस समय कोरोना पॉजिटिविटी दर देश में सबसे ज्यादा है। तो बता दें, लगातार केरल से मामले सामने आ रहे हैं, वो हर किसी की चिंता बढ़ा रहे हैं। दस फीसद मामले लगातार केरल से ही सामने आ रहे हैं। ऐसे में सभी की चिंता बढ़ती हुई दिख रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय से लेकर केंद्र सरकार लगातार चिंतित है। जिस तरह से केरल में लगातार मामले कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं, दरअसल तीसरी लहर की संभावना लगातार जताई जा रही है। ऐसे में जब केरल और महाराष्ट्र से इस तरह से मामले आ रहे हैं, उसने हर किसी की चिंता को बढ़ा दिया है। देश में जानलेवा कोरोना वायरस की दूसरी लहर का अभी भी बरकरार है। कोरोना महामारी को देखते हुए uttar pradesh, Uttarakhand और दिल्ली ने कांवड़ यात्रा पर रोक लगा दी है। इस बीच आज दक्षिण राज्य केरल में बकरीद के लिए दी गई बाजार और दुकानें खोलने की छूट के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई भी होगी। केरल में इस समय कोरोना पॉजिटिविटी दर देश में सबसे ज्यादा है। केरल में तीन दिन के लिए दी गई छूट का आज आखिरी दिन है। कोर्ट ने केरल सरकार को मामले पर जवाब दाखिल करने के लिए कहा है। वहीं सुप्रीम कोर्ट की सख्ती के चलते इससे पहले यूपी सरकार ने कांवड़ यात्रा को दी गई अनुमति रद्द कर दी थी। बता दें, याचिकाकर्ता ने इसे आधार बनाते हुए कोर्ट से मांग की है कि वो केरल सरकार से भी कहे कि बाजार खोलने का आदेश रद्द करे ताकि भीड़ के चलते कोरोना फैलने का खतरा ना हो। केरल में बता दें, कोरोना वायरस संक्रमण के 9000 से ज्यादा मामले सामने आए हैं, जिसके बाद राज्य में संक्रमितों की संख्या बढ़कर इकतीस लाख सत्तर हजार के पार पहुंच चुकी है। वहीं राज्य में महामारी की वजह से अट्ठावन लोगों की जान भी जा चुकी है, जिसके बाद संक्रमण से मरने वालों की संख्या भी बढ़कर पंद्रह हजार चार सौ आठ हो गई है। देश भर में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में आग लगी हुई है। दिल्ली और मुंबई समेत देश के कई बड़े शहरों में पेट्रोल की कीमत सैकड़ा पार कर चुकी हैं। सोमवार को देश की संसद में पेट्रोल और डीजल के दाम को लेकर सरकार की ओर से कुछ ऐसे तथ्य पेश किए गए जिन्हें जानकर आप चौंक जाएंगे। दरअसल आप जानना चाहेंगे कि आखिर 2021 में अब तक कितनी बार पेट्रोल और डीजल के दाम में बढ़ोतरी की गई है। तो आज लोकसभा में पेट्रोलियम मंत्रालय की ओर से कल दिए गए एक लिखित जवाब के मुताबिक इस साल अब तक तिरसठ बार पेट्रोल की कीमत बढ़ाई जा चुकी है, जबकि महज चार बार इसकी कीमत घटाई गई है। वहीं सरकार ने यह आंकड़ा एक जनवरी से 9 जुलाई तक का पेश किया है। जैसा कि हम जानते हैं कि अब तेल कंपनियां रोजाना पेट्रोल और डीजल के दाम तय करती हैं। अगर पेट्रोल की बात की जाए तो 123 दिन ऐसे रहे जिस दिन जिस भी दिन दाम में कोई बदलाव नहीं किया गया। इसी तरह इकसठ दिन ऐसे रहे जिस दिन डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी की गई, जबकि मात्र चार दिन ऐसे थे जब कीमत घटाई गई। वहीं 125 दिन ऐसे भी रहे जब डीजल की कीमत में कोई बदलाव नहीं किया गया था। अगर पिछले तीन सालों की बात करें तो 2018-19 के दौरान पेट्रोल की कीमत में 138 बार और दो 2019 से 2020 के बीच नवासी बार, जबकि 2020 से 21 में छिहत्तर बार बढ़ोतरी की गई थी। इसी तरह डीजल के दाम में 2018 से 19 में 140 बार और 19 से 2020 तक में उनसठ बार, जबकि 2020 से 2021 के दौरान तिहत्तर बार दाम बढ़ाए गए थे। मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच ने बॉलीवुड एक्ट्रेस शिल्पा शेट्टी के पति और बिजनेसमैन राज कुंद्रा को सोमवार रात गिरफ्तार कर लिया। उन्हें अश्लील फिल्म और उन्हें ऐप पर रिलीज करने के आरोप में राज कुंद्रा को गिरफ्तार किया गया है। बता दें, इस मामले में उन्हें पुलिस ने मुख्य आरोपी भी बनाया है। इसी साल फरवरी में अश्लील फिल्म बनाने और उन्हें ऐप के जरिए रिलीज करने के का केस दर्ज किया गया था। इसी मामले में राज कुंद्रा को मुख्य आरोपी के तौर पर गिरफ्तार किया गया। बता दें, मुंबई पुलिस का कहना है कि उनके पास राज कुंद्रा के खिलाफ पर्याप्त सबूत भी हैं और उन्हें गिरफ्तार कर पूछताछ की जा रही है। वहीं मेडिकल जांच के बाद राज कुंद्रा को मंगलवार को कोर्ट में पेश किया जाएगा। वहीं मुंबई पुलिस कमिश्नर ने बताया कि क्राइम ब्रांच ने फरवरी 2021 में अश्लील फिल्म बनाने और उन्हें अलग-अलग ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर रिलीज करने का एक केस दर्ज किया गया था, जिसके बाद से ही पुलिस ने कई अलग-अलग ठिकानों पर छापेमारी भी की थी। वहीं इस मामले में राज कुंद्रा से पहले चार लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। इन्हीं आरोपियों के बयान और टेक्निकल एविडेंस के आधार पर राज कुंद्रा की गिरफ्तारी की गई है। वहीं बता दें, पुलिस की जांच में सामने आया है कि इस मामले में राज कुंद्रा मुख्य आरोपी हैं और मुख्य साजिशकर्ता भी हैं। तो बता दें, राज कुंद्रा को क्राइम ब्रांच की तरफ से गिरफ्तार कर लिया गया है। हालांकि आज मेडिकल जांच के बाद राज कुंद्रा को क्राइम कोर्ट में पेश किया जाएगा। अश्लील फिल्म और उसे ऐप पर रिलीज करने का आरोप राज कुंद्रा पर लगा हुआ है और अगर राज कुंद्रा पर ये सभी आरोप सिद्ध हो जाते हैं तो उन्हें जेल भी होगी दो साल की। आज पाकिस्तान, सऊदी अरब समेत कई देशों में बकरीद का त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाया जा रहा है। वहीं भारत में ये त्योहार कल मनाया जाएगा। इस्लामिक कैलेंडर के मुताबिक ये त्योहार बारहवें महीने की दस तारीख को मनाया जाता है। बकरीद का त्योहार रमजान का महीना खत्म होने के सत्तर दिन के बाद मनाया जाता है। इस दिन इस्लाम धर्म मानने वाले नमाज पढ़ने के बाद जानवर की कुर्बानी भी देते हैं। बता दें, इस त्योहार को लेकर लोगों में उत्साह भी देखने के लिए मिल रहा है। वहीं त्योहार के मौके पर इस्लाम धर्म को मानने वाले लोग सुबह नमाज अदा करते हैं और इसके बाद आपस में गले मिलकर एक दूसरे को ईद की बधाई भी देते हैं। इसके बाद जानवर की कुर्बानी देने की प्रथा भी हमारे देश में है। वहीं कुर्बानी देने के बाद बकरे के गोश्त को तीन हिस्सों में बांटा जाता है। एक हिस्सा गरीबों में, दूसरा हिस्सा दोस्त और रिश्तेदारों में और तीसरा हिस्सा अपने पास रखा जाता है। कई लोग इस दिन दान पुण्य भी करते हैं।
दिल्ली में रविवार और सोमवार की बारिश ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी। इसके साथ ही बारिश की तैयारियों को लेकर नगर निगमों और दिल्ली सरकार के दावों की पोल खुल गई। कई इलाकों में जलजमाव की वजह से लोग परेशान रहे। वहीं द्वारका इलाके में एक सड़क धंस गई। सड़क धंसने की वजह से हुए गड्ढे में एक कार भी समा गई। यह हादसा सोमवार शाम दिल्ली के द्वारका के सेक्टर अठारह इलाके में हुआ, जहाँ कार बीच सड़क पर गड्ढे में समा गई। बताया जा रहा है कि कार दिल्ली पुलिस के जवान अश्विनी कुमार की थी। दुर्घटना में अश्विनी भी कार में ही फंस गए थे। बाद में इसकी सूचना पुलिस को दी गई। मौके पर पहुँची पुलिस ने बाद में कार को गड्ढे से निकाला। हालाँकि अश्विनी भी सुरक्षित निकाल लिए गए। वहीं पुलिस ने क्रेन की मदद से कार को भी गड्ढे से निकलवा लिया। वीडियो आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं किस तरह से सड़क में गड्ढा हो गया और उस पर गाड़ी जो है वो पूरी तरह से गड्ढे में धंस गई। हालाँकि मौके पर जब पुलिस पहुँची, क्रेन की मदद से गाड़ी को बाहर निकलवाला निकलवाया गया और उसके बाद उसमें मौजूद अश्वनी को भी सुरक्षित निकाल लिया गया था। देश भर में मानसून के आने से कई हिस्सों में गर्मी से जूझ रहे लोगों को राहत मिली है। इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने देश के कई राज्यों में भारी, मध्यम और हल्की बारिश का पुनः अनुमान जताया है। आईएमडी के मुताबिक कोंकण और गोवा, हरियाणा के कुछ हिस्सों, दिल्ली, जम्मू कश्मीर, Uttarakhand के कुछ हिस्सों, हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में और उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के कुछ हिस्सों में अगले चौबीस घंटों में मध्यम से भारी बारिश की चेतावनी मौसम विभाग की तरफ से जारी की गई है। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.